हाई फ्रेंड्स जाई जागनाथ वेलकम बाक तो मैं चानल और आज का जो नया ब्लोग है मेरा आज हम जाएंगे एक मंदिर में जो कि बहुत ही सुन्दर है मंदिर और मैं गया नहीं हूं कभी उस मंदिर में तो मेरे दोस्ते ने बताया कि यह मंदिर बहुत सुन्दर है और बहुत ही सुन्दर सा मंदिर है और जाएंगे तब ही पता चलेगा महां पर तो मेरे साथ बने रही है दोस्तों हम जाएंगे महां पर तो आहीं चलते हैं महां पर झाओब सास्च को महां पर तो मेरे जांगे मां चलते हैं मैं चलते हैं ममांदे हैं मनमा उ οποा अड़े बता हैं म inj yapıyor मत्तों केंद़ को कर दो कर दो दो कि ऑ है है का थैसरे अभी हम लोग आ चुके हैं मंदिर में और पहुंच चुक है मंदर के यह देखो मंदर का साम में गट और अभी हम जा रहे हैं अंदर की तरफ कर दूब कर दिश्ट कर दूब कर दूब कर दूब झाल झाल यह एक मंदिर देख रहे हैं यह मंगडा का मंदिर है और जो कि अभी हम लोग उपर जा रहे हैं जब नीची की तरफ आएंगे तो इसके अंदर जाएंगे तो यहां देख रहे है गार्डेन और यहां टॉलेट बगर है पुजारी जी यहां रहता है और यह जो साइट देख रहे हैं यहां पर सब शादिया होती है वहां पर खाना पीना नहीं पर होता है जो कि अभी बंद है कितना सुन्दर है मंदिर आप यह लक्मी नाराणी जुका मंदिर है लब शांत जगह है दोस्तों और आप अगर यहां आते हैं तो कुछ देर जरूर बेठें मैं तो बहुत ही बढ़ा लग रहा है पर यान वाख गहा है पर नहीं केना सब्सक्राइब लूए है जिए जड़ा उत हमारे सुन्दर करें प्रका लिए नहीं करें कि लोगे नाने सुन्दर्ण बंद ज़ाए जब एक जबदा वाखें आप लेया जब एक जब जब लेए जब शाहिए आप सब लोग ने देखा कि मंदिर इसा है और बहुत ही खुबसूरत है मंदिर और मैं भी पहली बार यहां पर आया था और मतलब क्या बता हूं यह मंदिर जो है भुबनेशाद स्यली श्री बिहार बुद्धपार्प के पास में है बुद्धपार को इसका साइड में है और आप लोग यहां पर ज़रूर आई है बहुत ही सुन्दर मंदिर है और फिर फिर हम लोग मिलेंगे आगए नए ब्लॉग के साथ तो तक तक के लिए थैंक्यू दोस्तों और मेरे चानल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए कैसा लागा वीडियो फ